Hello everyone, welcome back to my channel Credible Learning. Today I will be doing a mono acting of Bhagat Singh. Namashtar, मेरा नाम हना है और आज मैं Bhagat Singh की mono acting करूँगी. Bhagat Singh, तुम्हें और तुम्हारे साथियों को, कोट ने फासी की सजर सुनाई है. ये तो बड़ी खुशी की बात है. वोट, तुम्हें खुशी हो रही है, चबकि तुम्हें तो फासी लगने वाली है. इस एज में तो आदमी नए ड्रीम डिजाइन करता है, और उसे अपनी पूरी कोशिश से पूरा करता है. ड्रीम तो मैंने पच्पन में ही देखे थे. क्या आप ये देख रहे हो? हाँ, इस मिट्टी को तुम ड्रीम बोलते हो? ये कोई मामूली मिट्टी नहीं है, ये जल्यावाला बाकी मिट्टी है, जिसमें मेरे देशवासियों का खूल मिला है. इसे मैं हमेशा अपने साथ रखता हूँ, क्योंकि ये मुझे मेरा सपना, मेरा वजूद और मेरा मकसद याद दिलाती है, और इसका नाम है आजादी. तुम्हें का लगता है, तुम्हारी फासी से आजादी मिल जाएगी? जब बहता खून शहीदों का दल्दीर पल्टे कोड़ों की, मुझे पता है, मेरी कुर्बानी जाया नहीं जाएगी. देखो भगत सिंग, यू आर अवेरी गुड हुमन बीड, तुम बस एक बार हमारे गवर्मिन को अपॉलजी लेटर लिख दो, उसके बाद मैं फिर अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें फासी की सज़र ना हो. जब मैं तीन साल का था, तब मेरे चाचा शहीर हो करते, जब मेरे गुरू कर्तन सिंग ने अपनी जान की कुर्बानी दी थी. जब मैं सिर्फ साथ साल का था, हाँ, जो बच्चा इतनी कुर्बानियों में पला बड़ा हो, तो आप सोच भी कैसे सकते हो, कि वो आपकी सरकार को माफी नामा लिखके देगा. कल सुबा साड़े साथ बजे तुम्हें फासी दी जाएगी, अगर रात तक तुम्हारा इरादा बदले तुम मुझे बताना, क्योंकि फिर मैं जाके पर्सनली ऑफिसर से बात कर लूँगा. दिल से निकलेगी नाम मर कर, की वतन की उल्फत मेरी मिट्टी से भी एवतन एव. भगत सिंग, क्या आपकी कोई अंतिम इच्छा है? सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, अब देखना है जोर कितना हमारे बाजू में है. वक्त आने दे बता देंगे तुझे आस्मा, हम अभी क्या बताए कि क्या हमारे दिल में है, इंकलाब सिंदाबर्ड, इंकलाब सिंदाबर्ड.